हलो फ्रेंट्स मेरे यूट्यूब चानल पर आपका स्वागत है तो चलिए स्टार्ट करते हैं क्लास 7 साइंज चाप्टर 17 फोरेस्ट आर लाइफ कीवर्ड्स कीवर्ड स्टार्ट करने से पहले अगर आपको मेरी वीडियो चल लगे तो प्लीज मेरी वीडियो को लाइक करें कमेंट करें और मेरे चानल को सब्सक्राइब करना बिलकुल ना भूले और प्रेस दे वेल आइकन ताकि आपको मेरी सारी न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन तुरन पिलते रहे तो चलिए स्टार्ट करते हैं फर्स्ट इस किनॉपी दे क्राउन ओफ टॉल ट्रीज टोगेदर फॉर्मा रूफ ओवर दी अदर प्लांट्स और कॉल किनॉपी देखिए किनॉपी का मतलब क्या है कि जितने भी टॉल ट्रीज उनके जो क्राउन है वह ए पर ट्री विद ब्रांच इस कॉल्ड क्राउन देकि क्या है पाट अफ दी ट्री विद ब्रांच इस के साथ उसे ही क्राउन कहते हैं थर्ड इस दिकंपोज जो ऑनीजितर पर्च चार्ट हम होने कें करते हैं और्गानिक मटेरियल को सिंपलर पार्ट ही या सब्स्टाइनने में उन्हें decomposers कहते हैं, fourth is deforestation, the cutting down of trees on a large scale is called deforestation, deforestation का मतलग क्या है कि बहुत ही large scale में जो trees है उनका cut करना उन्हें ही deforestation कहते है, fifth is humus, the rotting dead matter in the soil is called humus, the rotting dead matter in the soil is called humus, the rotting dead matter है, leaves, plants, dead leaf, plants, dead plants, dead animals, इन्हें जो सब हैं, इनको ही मिला कर हम humus कहते हैं, sixth is regeneration, the process of getting back a full organism from its body part is called regeneration, regeneration का मतलब क्या है कि वो process जिसमें हम full organisms को वापस ला सकते हैं, उसके body part से उसे ही हम regeneration कहते हैं, seventh is seed dispersion, seed dispersion is a movement spread और a transport of seeds away from the parent plant is called seed dispersion, the seed dispersion क्या है कि जो seeds का movement या transport होना अपने parent plant से उन्हें ही हम seed dispersion कहते हैं, eighth is soil erosion, the removal of top layer of fertile top soil by wind of water is called soil erosion, देखिए, जो top layer है, fertile top soil की उसका removal होना, किसके थुरू by the wind or water, उस removal को हम soil erosion कहते हैं, ninth is understory, an underlying layer of vegetation that grow beneath a forest canopy is called understory, देखिए, जो underlying layer है, जो underlying layer of vegetation है, जो ग्रो कर रही है, beneath the forest canopy, यानि कि forest canopy के नीचे उन्हें ही हम understory कहते हैं, आज के लिए इतना ही, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छे लगे तो प्लीज मेरी वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, और मेरे चानल को सब्सक्राइब करना बिल्कूल ना भूले, एंड प्रेस दिबल आइकन ताकि आपको मेरी सारी न्यूव वीडियो की नोटिफिकेशन तुरेंग पिलते रहे, थांक्यू सो मच, आपको मेरी रहे, आपको मेरी न्यू बता हता सねंते तुरें कि ममती तक यह को लगाइकन तोस्के रहे को money, क्यूल कृआम झाक, कम मतीकिन चानल को जाफको मेरी एंपको मेरी तोस्केशन, तोस्कें आपको मेरी दाताव जाता है, झाल झाल